आज के इस वीडियो में हम दशमलव का घटाव सीखेंगे। इससे पहले हम दशमलव का जोड़ सीख चुके हैं। वीडियो का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वीडियो को देख लेना, ठीक है। और इस वीडियो को कंप्लीट देखना, वीडियो को लाइक करना, सभी दोस्तों में शेयर करना। जैसे कि यहाँ पर है नौ दशमलव सात पाँच छः घटाव छः दशमलव दो पाँच। देखिए, साधारण जोड़ घटाव की तरह ही दशमलव का जोड़ घटाव होता है। जिस तरह साधारण जोड़ घटाव में क्या करते हैं कि इकाई के नीचे इकाई लिखते हैं, दहाई के नीचे दहाई लिखते हैं, फिर हम जोड़ घटाव कर देते हैं। सेम उसी तरह ही यहाँ पर भी आपको इकाई के नीचे इकाई लिखना है, दहाई के नीचे दहाई लिखना है। बस यहाँ पर आपको क्या करना है, आपको यहाँ पर समझना है कि कौन सा अंक इकाई होगा, कौन सा अंक यहाँ पर दहाई होगा। जैसे कि मैं यहाँ पर लिख देता हूँ कि तीन सौ छप्पन दशमलव सात पाँच शून्य। तो यहाँ पर आपको ध्यान देना है कि दशमलव के बाएं तरफ जो है इकाई दहाई सैकड़ा पढ़ा जाता है। इसके पहले के वीडियो में भी मैं आपको बता चुका हूँ, ठीक है। यहाँ पर छः हो जाएगा आपका इकाई, दशमलव जहाँ पर लगा रहेगा दशमलव के बाएं तरफ आपको ध्यान देना है, बाएं तरफ, ठीक है। छः हो जाएगा आपका इकाई, पाँच हो जाएगा आपका दहाई, तीन हो जाएगा आपका सैकड़ा यानी कि सौ, इकाई दहाई सैकड़ा, ठीक है। और दाएं तरफ जो रहेगा आपका अंक, इसको हम लिखेंगे दसवां, दसवां, पाँच को हम लिखेंगे सौवां और शून्य को लिख देंगे हजारवां, ठीक है। ये आपको ध्यान देना है। तो यहाँ पर आपको देखना है इकाई, इकाई है यहाँ पर नौ और यहाँ पर इकाई है छः, तो हम सजा लेंगे। यहाँ पर नौ दशमलव सात पाँच छः है, लिख देंगे नौ दशमलव सात पाँच छः लिख देंगे। यहाँ पर है छः दशमलव दो पाँच, तो इकाई है यहाँ पर छः, इकाई के नीचे इकाई लिखेंगे, दशमलव सीधा सीधा होना चाहिए, ठीक है। दो पाँच है, यहाँ पर दो पाँच लिख देंगे। और यहाँ पर देखिए छः का नीचे, छः का नीचे फांका हो गया आपका, यहाँ पर कुछ नहीं है, गैप हो गया, तो यहाँ पर हम एक जीरो डाल देंगे, ठीक है। आपको जीरो डाल देना है। फिर आपको क्या करना है, घटाव कर लेना है। जैसे आप साधारण जोड़ घटाव करते हो, घटाव जैसे बनाते हो, आपको बना लेना है बस। आपको दशमलव सीधा रखना है, सीधा सीधा, ठीक है। देखिए और एक प्रश्न को ध्यान से देखिएगा, यहाँ पर देखिएगा, यहाँ पर है अट्ठारह दशमलव दो पाँच और यहाँ पर है दो दशमलव शून्य पाँच एक। देखिए यहाँ पर है इकाई, ये हो गया आपका दहाई, और यहाँ पर दशमलव के बाएं तरफ दो है, ये हो गया आपका इकाई। तो यहाँ पर हम लिख देंगे अट्ठारह दशमलव दो पाँच और यहाँ पर इकाई है आपका दो, तो यहाँ पर दो लिखेंगे इकाई की जगह। यहाँ पर क्योंकि दशमलव के बाएं तरफ, दशमलव के बाएं तरफ इकाई दहाई पढ़ा जाता है, तो दो यहाँ पर इकाई है और शून्य यहाँ पर दसवां, सौवां और ये हजारवां है। तो यहाँ पर लिखेंगे शून्य, यहाँ पर लिखेंगे पाँच, यहाँ पर लिखेंगे एक।
अब क्या करेंगे कि ऊपर में देखिए एक के ऊपर में कुछ नहीं है तो यहाँ पर हम जीरो डालेंगे, जीरो जीरो आपको डालना है। जहाँ पर भी गैप हो जाएगा वहाँ पर आपको जीरो डालना है, जोड़ में नहीं डालना से भी चलेगा, लेकिन आपको घटाव में डालना ही है, ठीक है। अब क्या करना है आपको, साधारण जोड़ घटाव की तरह आपको घटाव घटा घटाव कर लेना है। कुछ नहीं है, बहुत ही आसान है। जैसे आप सजाते हो साधारण जोड़ घटाव में, सेम उसी तरह ही यहाँ पर भी आपको सजा लेना है। सजाने के बाद आपको साधारण घटाव कर लेना है, जैसे आप करते हो। बस यहाँ पर एक है, यहाँ पर ऊपर में जीरो है तो यहाँ पर हम वन कर लेंगे तो यहाँ पर हो जाएगा दस। जैसे आप घटाव करते हो कर लेना, ठीक है। जैसे आप घटाव करते हो सेम उसी तरह आपको घटाव यहाँ पर कर लेना है। बस आपको दशमलव सीधा सीधा डालना है, ठीक है। इकाई के नीचे इकाई लिखना है, दहाई के नीचे दहाई लिखना है, और जहाँ पर गैप रहेगा वहाँ पर आपको जीरो डाल देना है। फिर आपको घटाव कर लेना है। बस इस तरह से आप जो है घटाव कर सकते हो, बहुत ही आसान है। चलिए और एक प्रश्न को देख लेते हैं। चलिए देखिए यहाँ पर प्रश्न है आपका एक सौ पचासी दशमलव छः चार और घटाव यहाँ पर है बयालीस। तो आपको यहाँ पर ध्यान देना है कि दशमलव के बाएं तरफ जैसे पाँच है, ये हो जाएगा आपका इकाई, आठ हो जाएगा आपका दहाई और एक हो जाएगा आपका सैकड़ा। लेकिन ये देखिए यहाँ पर बयालीस है, यहाँ पर दशमलव नहीं है, तो दशमलव नहीं है तो साधारण संख्या को हम कैसे पढ़ते हैं, दो को इकाई पढ़ेंगे और चार को दहाई पढ़ेंगे। ये हो जाएगा आपका इकाई और ये हो जाएगा आपका दहाई, ठीक है। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, सजा लेना है, एक सौ पचासी लिखना है, दशमलव छः चार है, छः चार आपको लिख देना है। फिर यहाँ पर है बयालीस, तो दो हो जाएगा आपका इकाई और चार हो जाएगा आपका दहाई। तो इकाई के नीचे आपको इकाई लिखना है, यहाँ पर इकाई लिखना है, दहाई के नीचे आपको दहाई लिख देना है। अब क्या करेंगे, दशमलव जो यहाँ पर ऊपर में है, यहाँ पर हम नीचे भी दशमलव डाल देंगे, क्योंकि दशमलव डाल सकते हैं, दशमलव के बाद हम जीरो जीरो यहाँ पर डाल सकते हैं। ऐसा आपको सजा लेना है, ठीक है। देखिए यहाँ पर दसवां था छः और चार आपका सौवा, और यहाँ पर नीचे दसवां नहीं है तो दसवां के नीचे हम जीरो डाल देंगे, सौवा के नीचे भी हम जीरो डाल देंगे। यहाँ पर लिख बयालीस है तो बयालीस के बाद हम जीरो जीरो ऐसा डाल सकते हैं, ठीक है, क्योंकि इसको ही हम इकाई पढ़ेंगे ना, इसको ही हम दहाई पढ़ेंगे, इकाई दहाई। ये हो गया आपका दसवां, सौवा, हजारवां, ऐसे चलता जाएगा, ठीक है। आपको क्या करना है, इकाई के नीचे इकाई लिखना है, दहाई के नीचे दहाई लिखना है, और जहां पर आपका गैप रहेगा वहां पर आपको जीरो जीरो डाल देना है। फिर आपको क्या करना है, साधारण घटाव की तरह यहाँ पर आपको घटाव कर लेना है, जैसा आप घटाव करते हो इस तरह से आप जो है दशमलव का घटाव कर सकते हो। बहुत ही आसान है। वीडियो को अगर अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, सभी दोस्तों में शेयर कर दीजिए, और इस तरह के वीडियोस देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।